नमस्कार, मैं प्रिया। आज है नौ जून। चलिए जानते हैं बिहार की पच्चीस बड़ी खबरों को। बिहार में कोविड उन्नीस प्रभावितों की संख्या बावन सौ के पार। बिहार में कोविड उन्नीस प्रभावितों का आंकड़ा लगातार बढ़ता जा रहा है। बिहार स्वास्थ्य विभाग के द्वारा बीते दिन जारी किए गए दूसरे अपडेट तक एक सौ सतहत्तर नए मरीजों की पुष्टि की गई है, जिसके बाद बिहार में कुल संख्या पाँच हज़ार दो सौ सैंतालीस हो गई है। पाए गए मामलों में प्रभावित जिलों की बात करें तो Araria में पाँच, Arwal में चार, Banka में पाँच, Bhagalpur में तीन, Bhojpur में एक, Buxar में दस, Gaya में छह, Gopalganj में दो, Katihar में पाँच, Kishanganj में तीन, Madhepura में दो, Madhubani में उन्नीस, Munger में ग्यारह, Nawada में पाँच, पश्चिम चंपारण में पाँच, Patna में नौ, Purnia में नौ, Rohtas में ग्यारह, Samastipur में तीन, Sheikhpura में चार, Siwan में सत्ताईस, Supaul में छह और वैशाली में पाँच मामले सामने आए हैं। कोविड उन्नीस से ठीक होने वालों की संख्या पहुंची पच्चीस सौ बयालीस पर। बिहार में जितनी तेजी से कोविड उन्नीस के मामले बढ़ते जा रहे हैं, वहीं इससे ठीक होने वालों की संख्या भी लगातार बढ़ती जा रही है। बीते दिन शाम चार बजे तक जारी किए गए अपडेट के अनुसार कोविड उन्नीस से ठीक होने वालों की संख्या पच्चीस सौ बयालीस पर पहुंच गई थी। वहीं जारी किए गई जानकारी के अनुसार अब तक एक लाख तेईस सौ अठारह सैंपल की जाँच की जा चुकी है, जिसमें से अब तक पाँच हजार से ज्यादा प्रभावितों की पहचान की गई है। वहीं इसकी वजह से इकतीस लोगों की जान भी जा चुकी है। भारत सरकार की तरफ से बिहार को सौ वेंटिलेटर की दी गई खेप। बिहार में कोविड उन्नीस के मामले लगातार बढ़ते जा रहे हैं। वहीं इसी बीच बिहार की मदद के लिए केंद्र सरकार की तरफ से सौ वेंटिलेटर की खेप भेजी गई है। सूबे के तीन कोविड डेडिकेटेड अस्पताल के अलावा पीकू अस्पताल मुजफ्फरपुर सहित पावापुरी मेडिकल कॉलेज के लिए भारत सरकार से एक सौ वेंटिलेटर बिहार पहुंचा दिया गया है, जिसकी जानकारी बिहार सरकार के स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे ने दी है। तीस और वेंटिलेटर राज्य सरकार की तरफ से जारी किए गए हैं, जिसमें से पंद्रह वेंटिलेटर को एन एम सी एच Patna में भेजा जा चुका है। चुनाव आयोग ने बिहार विधानसभा चुनाव के मद्देनजर बूथ वेरिफिकेशन का जारी किया निर्देश। कोविड उन्नीस के कारण बंद के माहौल के बाद पूरे देश में अनलॉक वन लागू कर दिया गया था, जिसके बाद बिहार में विधानसभा चुनाव की तैयारियां शुरू कर दी गई थी, जिसके तहत चुनाव आयोग लगातार समीक्षा बैठक का आयोजन करवा रहा है। वहीं बीते दिन समीक्षा बैठक के आयोजन के दौरान चुनाव आयोग ने सभी जिलाधिकारियों को आदेश जारी करते हुए अलग अलग जिलों में बूथ वेरिफिकेशन का आदेश जारी किया है। इतना ही नहीं, चुनाव आयोग ने यह भी साफ तौर पर कहा है कि बिहार में चुनाव इस बार एम वन और एम टू के बजाय ई वी एम के लेटेस्ट वर्जन एम थ्री का इस्तेमाल होगा। केंद्र सरकार ने प्रवासी मजदूरों को रोजगार मुहैया करवाने का बनाया प्लान। केंद्र सरकार ने बीते दिन वापस लौटे प्रवासी मजदूरों को रोजगार मुहैया करवाने के लिए प्लान जारी किया है, जिसके तहत सरकार ने देश के छह राज्यों में एक सौ सोलह जिलों की पहचान कर ली है, जहां पर सबसे ज्यादा प्रवासी मजदूर वापस लौटे हैं। इन जिलों में सामाजिक कल्याण और गरीबों तक सीधे लाभ पहुंचाने की योजना को तेजी से मिशन मोड में चलाया जाएगा। केंद्र सरकार के सभी मंत्रालय ने इन जिलों के लिए खास प्लान तैयार करने में जुट गई है, जिसके बाद जल्द से जल्द मजदूरों को रोजगार मुहैया करवाया जा सकेगा। Patna विश्वविद्यालय की परीक्षाओं का आयोजन हो सकता है अगले महीने। Patna विश्वविद्यालय में लंबे समय से बचे परीक्षाओं का संचालन करवाने के लिए विचार विमर्श शुरू कर दिया गया है, जिसके तहत संभावित तौर पर परीक्षाएं अगले महीने तक आयोजित करवाने की बात कही गई है। Patna विश्वविद्यालय की तरफ से जारी किए गए जानकारी के अनुसार अभी फिलहाल केंद्र सरकार की तरफ से विश्वविद्यालयों के संचालन को लेकर किसी तरह की बात नहीं की गई है। वहीं छात्र भी बड़ी मात्रा में अनुपस्थित रहे, इसलिए लंबे समय से बची हुई परीक्षाओं के संचालन पर फिलहाल Patna विश्वविद्यालय में बातचीत की जा रही है, जिसकी जानकारी Patna विश्वविद्यालय के परीक्षा नियंत्रक प्रोफेसर आर के मंडल ने दी है।
Bihar Police सिपाही भर्ती का रिजल्ट हुआ जारी। Bihar Police सिपाही भर्ती के ग्यारह हजार आठ सौ अस्सी पदों पर लिए गए लिखित परीक्षा का रिजल्ट बीते दिन जारी कर दिया गया है, जो कि केंद्रीय चयन परिषद की तरफ से जारी किया गया है। वहीं केंद्रीय चयन परिषद जानकारी देते हुए बताया है कि Bihar Police सिपाही भर्ती का रिजल्ट इसके आधिकारिक website W W W dot C S B C dot B I H dot N I C dot I N पर जारी कर रहा है। वहीं जारी किए गए रिजल्ट में शारीरिक परीक्षा के लिए पांच गुना ज्यादा अभ्यर्थियों का चयन किया गया है, जिससे कि अगले महीने होने की संभावना जताई गई है। आठ साल की मेहनत के बाद बिहार में तैयार किया गया राख से कोयला। बिहार के पश्चिमी चंपारण जिले में असंभव को संभव करके दिखा दिया गया है। बीते दिन पश्चिमी चंपारण जिले के कुंडलीपुर पंचायत के मंझरिया गांव निवासी रामेश्वर कुशवाहा ने राख से कोयला बना दिया है। इतना ही नहीं, कुंडली पर पैक्स के पूर्व अध्यक्ष रामेश्वर कुशवाहा ने राख से तैयार कोयले को भारत सरकार से पेटेंट करा लिया है। पश्चिम चंपारण में बने चारकोल ब्रिकेट से देश के गरीबों के घर में कम खर्च पर खाना बन सकेगा। सिर्फ यही नहीं, कोयले की मदद से बिजली और लघु उद्योग स्थापित करने में भी काफी सहायता मिलेगी। जदयू के वर्चुअल सम्मेलन के दूसरे दिन जुटे आठ जिलों के जिलाधिकारी। कोविड उन्नीस के बढ़ते प्रभाव के बीच इस साल बिहार में विधानसभा चुनाव होने हैं, जिसको ध्यान में रखते हुए सभी पार्टियों ने अपनी अपनी तैयारी शुरू कर दी है। जहां एक तरफ कुछ दिनों पहले भाजपा ने वर्चुअल रैली का आगाज किया था, वहीं मुख्यमंत्री नीतीश कुमार बीते दो दिन से लगातार विभिन्न जिलों के जिलाधिकारियों के साथ वर्चुअल सम्मेलन कर रहे हैं। मिली जानकारी के मुताबिक सी एम नीतीश कुमार ने बीते दिन Supaul, सहरसा, Madhepura, Kishanganj, Araria, Katihar और दरभंगा जिला के पदाधिकारियों से संवाद किया, जहां पर उन्होंने विधानसभा चुनाव से संबंधित जानकारियां साझा की है। साथ ही कोविड नाइन्टीन के रोकथाम के लिए उठाए जा रहे कदमों पर भी विचार विमर्श किया है। बिहार में शिक्षक नियोजन की तारीख का हुआ ऐलान। शिक्षक नियोजन को लेकर बिहार में एक बार फिर से चहल पहल देखने को मिल रही है। बिहार सरकार ने अधिसूचना जारी करते हुए बताया है कि पंचायत प्रारंभिक शिक्षक नियोजन को लेकर आवेदन प्राप्त करने की प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। साथ ही मेधा सूची के प्रकाशन की तारीख का भी ऐलान जारी कर दिया गया है। जारी किए गए जानकारी के अनुसार एन आई ओ एस द्वारा संचालित अठारह महीने के डी एल एड और टी ई टी STET अभ्यर्थियों से आवेदन प्राप्त करने की तारीख पंद्रह जून से चौदह जुलाई तक की है। वहीं मेधा सूची वालों के लिए अठारह जुलाई तक आवेदन की मांग की गई है। बिहार में आज से दाखिला खारिज का काम हो जाएगा शुरू। बिहार में आज से जमीन के दाखिला खारिज की सुविधा शुरू की जाएगी, जिसकी जानकारी बीते दिन राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग की तरफ से जारी की गई है। दाखिला खारिज के लिए आवेदन भरने का काम ही नहीं बल्कि इसके लिए ऑनलाइन आवेदन की सुविधा भी आज से शुरू कर दी जाएगी। साथ ही सभी प्रमंडलीय कार्यालयों में काउंटर से भी लोगों के आवेदन लेने की प्रक्रिया की शुरुआत होने वाली है। आपको बता दें, कोविड नाइन्टीन की वजह से बीते दिन ढाई महीने से दाखिला खारिज की सुविधा पूरी तरीके से बंद थी, मगर अब छूट के बाद इसको फिर से शुरू करवाया जा रहा है। बिहार में एक बार फिर से करवट ले सकता है मौसम। बिहार में मौसम अपने मिजाज बदल सकता है। मौसम विभाग की तरफ से जारी किए गए जानकारी के अनुसार मानसून के आने से पहले ही बिहार में बारिश देखने को मिल सकती है। मौसम विभाग की माने तो अगले दो तीन दिनों में बिहार के कुछ जिलों में बारिश होने की संभावना जताई गई है। इसके साथ ही मौसम विभाग ने Patna, Gaya, नालंदा, Sheikhpura, बेगूसराय में दस जून और Rohtas, Buxar, भभुआ, औरंगाबाद, जहानाबाद, Arwal में बारह जून को बारिश होने की संभावना जताई है। मौसम विभाग की माने तो बिहार और उत्तर पूर्वी उत्तर प्रदेश की सीमा के पास कमजोर हुए साइक्लोन स्टॉर्म का और बंगाल की खाड़ी में बन रहे निम्न दबाव की वजह से बारिश की संभावना बढ़ गई है।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को जर्दालू आम पहुंचाएगी बिहार सरकार। कोविड उन्नीस के माहौल के बीच प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को बिहार के Bhagalpur के जर्दालू आम का स्वाद चखाया जाएगा, क्योंकि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को प्रसिद्ध जर्दालू आम भेज दिया है। खबरों की माने तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का गिफ्ट पैकेज बीते दिन बिहार से दिल्ली के लिए रवाना हो गया है। जारी किए गए पैकेट में आम के साथ साथ जर्दालू आम की खासियत बताने वाला पर्चा भी रखा गया है। इसके साथ ही जारी किए गए पर्चे में जर्दालू आम की खासियत के बारे में बताने के लिए एक पैम्पलेट भी दिया गया है। इस पैम्पलेट में बताया गया है कि जर्दालू आम सिर्फ स्वाद में ही नहीं बल्कि फाइबर से भरा हुआ है, जो कि पेट के लिए बहुत ज्यादा फायदेमंद है। बिहार में कांग्रेस ने खुद को बताया बिग बॉस। बिहार में विधानसभा चुनाव होने हैं, जिसके तहत राजनीतिक सुगबुगाहट शुरू हो गई है। जहां एक तरफ एन डी ए में चुनावी तैयारियों को शुरू करते हुए वर्चुअली संवाद का सिलसिला शुरू कर दिया गया है, वहीं महागठबंधन दल में सीट शेयरिंग को लेकर अभी तक अनबन देखने को मिल रही है। कांग्रेस ने अधिक सीटों की मांग की है। इसके साथ ही चुनाव के नेतृत्व का दावा करते हुए खुद को बिग बॉस भी बताया है। वहीं दूसरी तरफ उपेंद्र कुशवाहा, जीतन राम मांझी और मुकेश सहनी की एकजुटता ने राष्ट्रीय जनता दल पर दबाव बढ़ा दिया है। कोविड उन्नीस के माहौल के बीच मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने फिर से सभी को किया सतर्क। कोविड उन्नीस के मामले लगातार बढ़ते जा रहे हैं। वहीं दूसरी तरफ मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने इसी को ध्यान में रखते हुए सभी अधिकारियों को दिशा निर्देश जारी किया है, जिसके तहत उन्होंने अधिकारियों को निर्देश देते हुए ज्यादा संख्या वाले इलाके में कार्यालय और अन्य कार्यस्थल पर खासतौर पर ध्यान देने का आदेश जारी किया है। साथ ही उन जगहों पर सैनिटाइजेशन करवाए जाने और सोशल डिस्टेंसिंग का ख्याल रखने की भी अपील की है। इसके साथ ही उन्होंने कहा है कि बीते दिन से बिहार में धार्मिक स्थल को खोल दिया गया है। ऐसे में लोगों की आवाजाही और ज्यादा बढ़ेगी, इसलिए सभी लोगों को अपनी सुरक्षा खुद करनी होगी। बिहार राज्य स्तरीय बी एड परीक्षा की नई तारीख की बढ़ी संभावना। बिहार में राज्य स्तरीय बी एड परीक्षा को लेकर बीते दिन नई अपडेट जारी की गई है, जिसके तहत इस परीक्षा को उन्नीस जुलाई दो हज़ार बीस को करवाने की संभावना जताई गई है। इतना ही नहीं, इस परीक्षा को ललित नारायण मिश्रा यूनिवर्सिटी में करवाए जाने की उम्मीद जताई गई है। हालांकि जब तक परीक्षा की तारीख यूनिवर्सिटी की तरफ से आधिकारिक वेबसाइट पर जारी नहीं की जाएगी, तब तक कुछ भी कहना मुनासिब नहीं माना जाएगा। वहीं इससे पहले यह परीक्षा उनतीस मार्च को राज्य के दस शहरों में करवाई जानी थी। बिहार के ट्रेजरी ऑफिसर को अतिरिक्त प्रभार देने पर लगाई गई रोक। बिहार के सभी जिलों के ट्रेजरी ऑफिसर्स को अतिरिक्त प्रभार नहीं दिया जाएगा, जिसके लिए सरकार ने सभी जिलों के जिलाधिकारियों को जानकारी साझा कर दी है। वित्त विभाग की तरफ से दी गई जानकारी के अनुसार किसी भी कीमत पर कोषागार पदाधिकारियों को किसी अन्य कार्यालय के निकासी एवं वर्णन पदाधिकारियों के रूप में पदभार नहीं सौंपा जाएगा, क्योंकि बीते दिन वित्त विभाग के प्रधान सचिव डॉक्टर सिद्धार्थ को जानकारी मिली थी कि डी एम कोषागार पदाधिकारियों को समाहरणालय के अन्य शाखा में जिम्मेदारी सौंपी जा रही है। बिहार के राज्यपाल फागू चौहान ने अपने खर्चे में की कटौती। बिहार के राज्यपाल फागू चौहान ने कोविड उन्नीस के इस माहौल में राजभवन के खर्चे में कटौती करने का ऐलान जारी किया है, जिसके तहत राज्यपाल फागू चौहान ने महत्वपूर्ण निर्णय लिया है। खबरों की माने तो राज्यपाल ने वित्त वर्ष दो हज़ार बीस इक्कीस में राजभवन में किसी भी नए निर्माण कार्य के लिए प्रस्ताव को स्वीकृति नहीं करने का निर्णय लिया है। इसके साथ ही राज्यपाल फागू चौहान ने राजभवन में नए वाहनों की खरीदारी पर भी रोक लगा दी है और ईंधन के उपयोग में भी कम खर्च करने का निर्देश जारी किया है।
बिहार के बीस लाख से अधिक लोगों के खाते में एक हज़ार की राशि भेजने का जारी किया गया ब्यौरा। सूचना एवं जनसंपर्क सचिव अनुपम कुमार ने बीते दिन मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के निर्देश पर बिहार के बीस लाख से ज्यादा लोगों के खाते में एक हज़ार राशि भेजने का ब्यौरा जारी किया है, जिसके तहत उन्होंने कहा है कि मुख्यमंत्री आपदा राहत कोष से मुख्यमंत्री विशेष सहायता योजना के अंतर्गत बाहर फंसे बिहार के बीस लाख छियासी हजार एक सौ चालीस लोगों के खाते में प्रति व्यक्ति एक हजार की राशि भेजी गई है। सिर्फ इतना ही नहीं, किसानों को जो फसल बर्बाद हुई है उसके लिए भी कृषि इनपुट अनुदान के तहत सात सौ तीस करोड़ रुपए की राशि की स्वीकृति दे दी गई है। जदयू ने किया तेजस्वी यादव के सैंतालीस हजार वाली शर्ट के फोटो को शेयर। जैसे जैसे चुनाव का समय नजदीक आता जा रहा है, वैसे वैसे विपक्षी दल और सत्तारूढ़ दल एक दूसरे पर बयानबाजी करने का सिलसिला जारी रख रहे हैं। इसी क्रम में बीते दिन जदयू प्रवक्ता निखिल मंडल ने तेजस्वी यादव के पहने हुए एक शर्ट की तस्वीर को शेयर किया है, जिसके साथ ही उन्होंने कहा है कि गरीबों का नेता कहने वाले तेजस्वी यादव इतना महंगा शर्ट पहनते हैं, फिर क्यों वह खुद को गरीब का नेता कह रहे हैं। निखिल मंडल ने फोटो के साथ उसके ब्रांड और तेजस्वी की फोटो को सोशल मीडिया पर शेयर किया है। खबरों की माने तो तेजस्वी यादव का यह शर्ट सैंतालीस हजार का है। लालू यादव ने मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के तंज पर ललन सिंह ने दिया जवाब। राजद सुप्रीमो लालू यादव ने बीते दिन शायराना अंदाज में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पर तंज कसा था, जिसके तहत उन्होंने अपने ट्विटर के माध्यम से लिखे कि किसी प्रदेश के मुख्यमंत्री तिरासी दिनों से बाहर नहीं निकला है। कोरोना भले ही ना भागा हो, लेकिन मुख्यमंत्री जनता को मझधार में छोड़कर भाग गए हैं। जिसके बाद जदयू के सांसद ललन सिंह ने लालू यादव की इस ट्वीट का जवाब देते हुए कहा कि जिस व्यक्ति ने लोक लाज शर्म को ताक पर रख दिया है, उसकी बातों पर क्या ध्यान देना। लालू यादव को ट्वीट कर पहले तो यह बताना चाहिए कि वह होटवार में तीन साल से क्यों बंद है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार तिरासी दिनों से लगातार बैठक कर काम कर रहे हैं। कोविड नाइन्टीन से बचाव से लेकर जो व्यवस्था की गई है वह लालू यादव को शायद दिखाई नहीं दे रही है। बी एस सिक्स उत्सर्जन मानकों का अनुपालन करने वाले वाहनों पर लगेगा स्टिकर। बी एस सिक्स उत्सर्जन मानकों का अनुपालन करने वाली गाड़ियों के तीसरे रजिस्ट्रेशन प्लेट के ऊपर एक सेंटीमीटर का हरा पट्टा लगाया जाएगा। साल दो हज़ार अठारह के हाई सिक्योरिटी रजिस्ट्रेशन प्लेट में किए गए संशोधन के बाद यह फैसला सुनाया गया था, जिसके तहत बी एस सिक्स उत्सर्जन मानकों का अनुपालन करने वाले वाहनों पर अब पट्टा लगाया जाएगा, जिससे इन वाहनों की पहचान आसानी से हो सकेगी। रोहित शर्मा की बल्लेबाजी पर माइकल होल्डिंग ने खड़े किए सवाल। तेज गेंदबाज माइकल होल्डिंग ने बीते दिन भारतीय टीम के ओपनर बल्लेबाज रोहित शर्मा की बल्लेबाजी को लेकर अपना एक बयान जारी किया है, जिसके तहत उन्होंने अपने इंस्टाग्राम लाइव के दौरान कहा है कि वह टीम इंडिया के उपकप्तान रोहित शर्मा को तेज गेंदबाजों के खिलाफ खेलते देखना चाहते हैं। होल्डिंग का मानना है कि अच्छे बल्लेबाजों के लिए अच्छे तेज गेंदबाजों के खिलाफ अपने स्वभाव थॉट्स के खेलना चाहिए। इसके साथ ही उन्होंने कहा है कि रोहित शर्मा और ए बी डिविलियर्स के पास कई तरह के शॉट्स हैं। मुझे लगता है कि आज के बल्लेबाज गेंदबाजों की रफ्तार के मुताबिक अपने शॉट लगाते हैं। आप जिन खिलाड़ी और जिन शॉट्स के बारे में बात कर रहे हैं उन्हें असली रफ्तार के खिलाफ शॉट लगाते देखना चाहता हूं। सलमान खान अपने गाने के बाद अब जल्द ही शॉर्ट फिल्म कर सकते हैं रिलीज। सलमान खान लॉकडाउन की अवधि में अपने घर से अब तक तीन गानों को रिलीज कर चुके हैं, जिसके बाद अब वह जल्द ही एक शॉर्ट फिल्म को तैयार करने की तैयारी में जुटे हैं। फिल्म बीट की एक रिपोर्ट के अनुसार सलमान खान तीन गाने रिलीज करने के बाद अब एक शॉर्ट फिल्म पर काम कर रहे हैं। यह शॉर्ट फिल्म सलमान अपने घर पर ही रिकॉर्ड करने वाले हैं। वहीं इसमें एक नई और खूबसूरत एक्ट्रेस भी नजर आने वाली है। हालांकि सलमान खान ने अभी तक इस बारे में कोई आधिकारिक सूचना जारी नहीं की है। खबरों की माने तो अपने शॉर्ट फिल्म में सलमान खान एक्ट्रेस वलूशा डिसूजा के साथ काम करने वाले हैं।
एप्पल के माध्यम से दुनिया के किसी भी कोने में ले सकेंगे ग्रुप सेल्फी। अमेरिकी पेटेंट एंड ट्रेडमार्क ऑफिस में एप्पल के वर्चुअल सेल्फी के पेटेंट को मंजूरी दे दी गई है। इस पर पेटेंट के मिलने से आने वाले समय में आईफोन यूजर्स अपने दोस्तों के साथ दुनिया के किसी भी कोने से ग्रुप सेल्फी ले पाएंगे। आमतौर पर ग्रुप सेल्फी के लिए सभी लोगों का एक साथ होना जरूरी होता है, लेकिन एप्पल के इस नए फीचर के बाद ऐसा होना जरूरी नहीं होगा। इस पैटर्न के तहत कंप्यूटिंग डिवाइस का इस्तेमाल होगा जो कि सिंथेटिक ग्रुप सेल्फी तैयार करेगा। आपको बता दें, सिंथेटिक ग्रुप सेल्फी एप्पल का एक कंपोजिशन है जिस पर इमेज का मर्ज किया जाता है। कल हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप में से बहुत सारे यूजर ने हमें कमेंट करके दिया था, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप में से जिन यूजर का कमेंट हमें अच्छा लगा है उनके नाम है विनीता कुमारी, राहुल राज, अमरेश कुमार, त्रिपुरारी कुमार, राजा राज, धनंजय यादव, राजीव महतो, राजेश वर्मा, सिकंदर मंडल, राजा कुमार गुप्ता, मोहम्मद सज्जाद, पंकज कुमार, काजल कुमारी ऑफिशियल, तरबीन कुमार। इसके अलावा हमारी टीम को और भी लोगों के जवाब अच्छे लगे हैं, मगर समय के अभाव के कारण हम उनका नाम नहीं ले पाए। लेकिन आप हमारे सवालों का जवाब देते रहे, हम कल आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है, कोविड नाइन्टीन के इस माहौल में आप सबसे ज़्यादा किस चीज़ से पक और थक चुके हैं? अपने जवाब हमें कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। अगर आप ये वीडियो हमारे यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। और अगर आप ये वीडियो हमारा फेसबुक पर देख रहे हैं तो इस वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।